कई लोग COVID-19 संक्रवन से रेकवरी के बाद बालों के जड़ने की परिशानी से गुजर रहे हैं या आम दिनों की परिशानियों से कहीं बढ़कर है क्योंकि इस तरह बालों का गिरना शायद आपने पहले कभी अनुभब ना किया हो इसके पीछे की वजा है वाइरल इंफेक्शन, हाई फीवर, लो इम्म्यूनिटी, सरीर में पोशन की कमी, लंबे समय तक का टनाव या समझ्या दो तीन महिने रहती है और अपने आप खत्म हो जाती है बाल धोने और बालों को कंगी करते वक्त सबसे जादा बाल गिरते हैं कोविट के बाद बालों का जढ़ना एक वास्तविक्ता है जिसका सामना इस वक्त कई लोग कर रहे हैं कोविट से ठीक होने की दोरान बालों का जढ़ना और पतला होना कमजोर प्रतिक्षप रणाने के कारण होता है जो तनाव से जुड़ा होता है हलांकि इसे प्रबंदित करने का एक अच्छा तरीका है अपने आहार पर ध्यान देना जो सिर्फ मौसम के हिसाब से होना चाहिए बलकि ताजा तयार किया गया भी होना चाहिए ऐसे डाइट से आवशक पोशन तत्म मिलते हैं जो सरीर को फिर से खड़े होने में मदद करते हैं इसे प्रतिरप्षा भी मजबूर होती है जो बदले में बालों के विकास में सहाइदा करते हैं और उनका ज़र्णा रोपते हैं हम आपको तीन खात पदातों का सुझाओ द मुठी भर किश्मिस रात भर के लिए पानी में डुबो कर रख दे सुभा इसे खा ले आप इसका पानी भी पी सकते हैं आवले का ताजा जूस या फिर कच्च आवला आवले का अचार चटनी या मुरब्वे का भी सेवन जरूर करें 10 ग्राम कड़ी पत्ते के पाउडर को 100 मिली लीटर पानी में तब तक उबाले जब तक की या एक चौथाई कमना हो जाए इस चाय को सबसे पहले सुभा पी ले अगर आप इन सभी चीजों को तीन से चार हफते तक करेंगे तो आपके बालों के जड़ने की परिशानी बिल्कुल खटम हो जाएगी और हमारे वीड करेंगे और हमारे भीजों कर दो दो आपके कार मारे यापके जाएगी ले बालोंगे और हमारे वीडियों को तो आपके जल्ग हए इस चारी हूआएएन।